प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने अपने ट्विट में लेखा दिल्ली के बिविन हिस्सों में व्यापत इस्तिती पर व्यापक समिक्षा की गई पुलिस और अन एजेंसिया शांती और समान इस्तिती सुनिश्चित करने के लिए जमीन पर काम कर रही है शांती की कोशिशे जारी हैं मैं दिल्ली की अपनी बहनों और भाईयों से हर समय शांती और भाईचारा बनायर रखने की अपील करता हूँ यह महत्वपूर्ण है कि शांती हो और समान इस्तिती जल से जल बहाल हो इससे पहले कॉंग्रेस की अंतरिन अध्यक्ष सोनिया गांधी ने केंद्र सरकार के जरिवाल सरकार से लेकर दिल्ली पुलिस तक पर हमला बोला उन्होंने कहा कि बीजेपी नेता नफरत की बोली बोलते रहे और सरकार ने कुछ नहीं किया उन्होंने पूछा कि ग्रेम मंत्री अमेशाहर अविवार से कहा थे सोनिया ने अमेशाह से इस्तीफे की मान की है भर्तिय जन्ता पार्टी के अनेक निताओं ने भरकाव भाशन देकर दर और नफरत का महौल स्वेलाया पीछले 72 गंते में केंद्र और दिल्ली सरकार द्वारा जान बूच कर कुछ कर्यवाही ना करने के कारण 20 से अधिक जिन्दगियां जा चुकी पीछले इत्वार से देश के घ्रहम मंत्री कहा थे और वो क्या कर रहे थे दिल्ली हिंसा में अब तक 22 लोगों की मौत हो गई है सरकार और पुलिस के आक्शन में आने के बाद भी आज सुभा फिर हिंसा भर की दिल्ली के गोकुलपूरी में आग जनी हुई अब भी राजधानी के चार इलाखों में कर फ्यू है चांदबाद पुलिया के नाले से आई बी के कॉंस्टेबल अंकिच शर्मा का शव मिलने से पुलिस सकते में है शर्मा को मंगलवाज शाम पुलिया पर दंगईयों ने घेर लिया था इसके बाद उनकी पीट-पीट कर हत्या कर दी गई इसके बाद उनका शव नाले में फेक दिया गया दिल्ली पुलिस पर आज सुप्रीम कोट और हाई कोट की भी सक्त टिपड़ी सामने आई है सुप्रीम कोट ने दिल्ली पुलिस पर सवाल उठाया अदालत ने कहा कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल उप मुख्यमंत्री मरीश सिसोधिया को हिंसाप पीडित इलाकों में जाना चाहिए और लोगों से बात करनी चाहिए। दिली हाइ कोट ने साथ ही कहा कि दंगा पीडितों को मुख्यमंत्री अर्विंद को सुचारू करना चाहिए। सप्रीम कोट ने मद्यस्तितों से कहा कि हमने उनकी दी रिपोर्ट देख रखी है। सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि आप पुलिस को देमलाइज नहीं कर सकते हैं इस समय हमारे पुलिस बलके कॉंस्टेबल की मौत हुई है सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि अभी हम इस मामले में विचार नहीं करना चाहते हैं अदालत ने कहा कि इस मामले के सुनव प्रदर्शन की जगा नहीं होती है सुप्रीम कोट ने कहा कि पुलिस अपना काम करे कभी कभी परिस्थिती ऐसी आ जाती है कि आउट ओफ दा बॉक्स चाक कर काम करना पड़ता है जस्टिस के एंड जोसिफ ने कहा कि जिस पल एक भड़काव टिपड़ी की गई पुलिस को का कारवाई करनी चाहिए थी दिल्ली ही नहीं इस मामले के लिए कोई भी राज्य हो पुलिस को कानून के अनुसार काम करना चाहिए ये दिकत पुलिस की प्रोफेशनलिजम में कमी की है सुप्रीम कोट ने कहा कि हमने प्रशाशन को एक्शन लेने से नहीं रोका है अदालत न स्थान की बूदी में इस्थित कोटा लाज सोत मेगा हावे पर इस्थित लाखेरी में हुआ तेज रफ्तार बस अचानक असंतुलित होकर नदी में गिर गई हाथसे के बाद इस्थानी लोगों ने राहत और बचावकार शुरू कर पुलिस को सुचना दी यह हाथसा बूदी में मेज नदी पर बनी पुलिया पर हुआ पुलिया पर सुरक्षा दिवार नहीं है पता जा रहा है कि बस में कोटा के एक परिवार के कुछ लोग शाली सामारों में भात लेकर जा रहे थे बस में शमता से अधिक सावारिया थी मौके पर पहुची पुलिस ने राहत और ब देने का निरेश दिया है इसके साथ ही म्रत्कों के पईवार को दो दो लाख रुपए का मुआपज़ा देने बाच्पा के वरिष्ट नेता और विधायक नरुतम मिश्रा ने अखबार में छपे सरकार के विज्यापन को लेकर कमलनात पर तंच कसा और गहा कि सरकार का विज् नहीं रोख पाए ड्रग माफिया मुक्त करने की बात आप कर रहे हैं जबकि शराप से ही चार हजार करोन रुपए अतरिक्त वसूलने के लिए आपने नई आफकारी नीती बनाई है आपका दावा है कि महिलाया सुरक्षित है जबकि मंत्री ही कह रहे है कि बाहर निकलने से दर लखता है मैलाया सुरक्षित है नरोतम ने कमलनाज सरकार के नीतियों को लेकर निशारा साधा और कहा कि शुद्ध के लिए युद्ध वियान पूरे प्रदेश में वसूली का ध्यान बन गया है भोपाल का बड़ा व्यवसाई तो अपना व्यवसाई बंद करके ही है उन्होंने अप्राद और माफिया मुख्त होने की बात कई रेड के अवैद कारणवार खत्म करने की बात कई अगर रेड का कारणवार और माफिया खत्म हो गया तो जी कपूडर मावा नदियों पर जा के पकड़ रहे हैं कभी डंफर तो यह कौन से किन को पकड़ रहे कौन सा अवैद कारोबार है और कौन कर रहा है आपके मंत्री कह चुके कि हम माइनिंग का काम अवैद माइनिंग नहीं रोप पाए इसलिए हम माफी मांगते हैं आप ने का के डग माफिया अरे आप सरकार हुजूर मद्द्प्रदेश में चार हजार करो दोकादडी के आरोप में फरार शराब माफिया दिलीप शिवहरे को जबलपूर से गिरफतार किया जब शिवहरे की अग्रिम जमानत की अरजी खारिच होने के बाद वे कोट से बाहरा रहा था पुलिस द्वारा पुश्टाश के लिए उसे हवीब गंश्थाने लाया गया जहां से उसे कोट में पेश कर दिया गया गौरतलब है कि दिलीप शिवहरे पर धोकादडी के कई मामले दर्ज है शिवहरे ने अपने करीबी मित्र अशोग दुबे से शराब कमपनी में करीब डेर करोर रुपे इन्विस्ट करवाए थे दोनों के बीच कमपनी में होने व जोगों को पार्टनर्शिप के नाम पर कई और धोकादड़ी के मामले दर्ज हैं सीएसपी भूपेंद्र सिंग ने बताया कि पुलिस ने शिवहरे को गरफतार करने के बाद कोट में पेश किया है अबीब गंज थाने के दुवारा उनके अपराद में दाराच चारसोचे के अपराद में उसकी गरिपतारी की है और उन्हें ने आले पेश किया जा स्वच भाराद स्वच भाराद सब बढ़ें सब बढ़ें जैसी अन्य कई सरकारी योजनाओं को मुचिडातिये तफवीर रिवा जिले के त्योथर के मुरली गाउं की है जहां आजादी के सतर साल भी जाने के बावजूर आज तकिसी भी प्रकार की सरकारी योजनाओं का क्रियानवन नहीं हुआ और यहां के लोग गुदगुद कर अपना जीवन यापन करने को मजबूर होते दिखाई दे रहे हैं ना चलने को सड़त ना पीने को पानी ना ही घरों में सोचाले है हर चीज के लिए महताज हैं यहां के लोग यहां सरकारी नलकाफी समय से खरा पड़े हैं गाउं के लोग अब परिशान और हराकान हो रहे हैं गाउं के लोग आज भी सर पर बाल्टी और मट का रख कर दूर दराज तक पानी भरने जाते हैं और उसके लिए उन्हें गाउं की पकडंडियों से होकर खुजरना पड़ता है इतना ही नहीं गाउं के कई घर अब भी बिजली से अच्छूते ही हैं नहीं है कि मतला इस्कूल हो जाए तो बहु बेटी यह उन्हें पढ़ाई वाली बेती तहीं पढ़ाए पच्छमा की आगे कव नव बेती नहीं है तुर बच्चे पच्मी तक पढ़ लेते हैं उसके बाद फिर साथ किरों दूर पढ़ता है बच्चे जा नहीं पाते हैं कुछ चोटे-चोटे कोई सुभ्दा नहीं है, रोड नहीं है, सौंचाला याज नहीं है। कोई सासनों योजना नहीं यह मिलता है। और कोई माकान सासन की योजना यहा नहीं बने हुए है। आज तक है. मुरली गाव में प्रशाशन ने ना मात्र के लिए बिजली के तार तो पहुचा दिये लेकिन अब तक बिजली नहीं पहुचा सके गरामीनों का कहना है कि गाव में एक पार्शाला बनवाई तो गई है परहंतु उसमें केवल कक्षा पांचवी तक की ही पढ़ाई हो पाती है जिसके कारण आगे की पढ़ाई उनके बच्चे नहीं कर पाते हैं और अगर कोई आगे की पढ़ाई करना भी चाहे तो उसे पहाड़ी मार से गुजर कर अन्य थानों पर जाना होता है यहाँ प्रधानमंत्रियावात योजना और उज्वला योजना का लाब भी ग्रामिरों तक नहीं पहुचा है इन सब समस्याओं को लेकर उन्होंने कई बार उच इस तर तक शिकाद भी की है मगर शाशन प्रशाशन के द्वारा अब तक उनकी समस्याओं का किसी भी प्रकार का निराकरण नहीं किया जा सका है यहां परसानी है, न लेटरींग अखाया, न बात्रूम है, न कोई बिधायक आए सकता है, बोड को आए सकता है बाकि हिए कोई कोई सुनाई ही है, न जीकाद है, न घर के पाईसान कोई सुभधा है कौनों चीज का नहीं है, दुखी बेरामी है, तो ले जाए कढ़िलाए के, बच जाए तो बच जाए, नहीं तो जी गए तो जाना बड़ी भात है। जिस गाओं की बात आप बता रहे हैं, यह संभव है, कि दूरस तो ग्राम है, कई बार उन में सुगधाओं का अभाव जाता है, उसकी लगतार और सही डंग से परविक्षिण नहीं हो पाता है, इस गाओं में यो भी मूलबूर्ट सुगधाओं की कमी है, जैसा आपने बता ह पात्मी के बाद बच्चे जो हैं यहां पर अन्य गाओं में पढ़ने के जाना होता है, सड़क और बिचली पाने की भी आपने यहां पर कमी रताईए, जितनी वी जो बहुत सब्दा हैं, जो पंचायक की माधम से और अन्य विद्वाह को माधम से यहां पर रदाय की जाना यह एक बार हम पूरस ग्रामों में रिव्यू करेंगे और संबंदे जो भी अधिकारी हैं इसमें जो भी आवशक्ता हैं उनका आक्रन करते वे इसमें सोगेदाया मुहिया कराएंगे अंबिकापुर में PG College के Auditorium में जिलापंचायट के सभी नव निर्वाचित अध्यक्ष उपाध्यक्ष और सदस्यों को जिलापंचायट CEO कुल्दीप शर्मा ने शपत लाई जिसमें मुखे अतिती की तोर पर 36 कर के स्वास्थमंदी टीए सिंग्देव उपतित हुए कॉंग्रेस ने अपने अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जिलापंचायट में बना लिये हैं और 15 साल से काविज रही भाजबा को बाहर का रास्ता दिखाया है जिसके बाद कॉंग्रेस द्वारा यह पहला सम्मिलन किया गया शपत ग्रेहन के बाद स्वास्थमंद्री टीयस सिंग्देव ने कहा कि सर्गुजय जिलापंचायट चुनाव में 14 सीटों में से 10 सीटों पर महिलाओं ने जीद दर्श की है जिलापंचायट सदस्थे के रूप में अपना इस्थान बनाया है और यह बहुत ही गर्व की ब ुक्त है ऐसे में राश्ने Side में महिलाओं की संख्या अधिख होती है तो देखकर खुशी भी मैसूस होती है 14 में 10 यह बड़ी संख्या है और खुश करने वाली संख्या है अगर आध्या औरक्षण भी महिलाओं की लिए था तो चवद ने साते लेकिन 10 महिलाओं चुन में आई हैं ये इस बात को इंगित करता है कि महिलाओं की सशक्तिकरण की दिशा में हम बहुत आगे बढ़े हैं ये अनसुचि जंजादी इलाका कहलाता है ट्राइबल इलाका कहलाता है आदिवासी इलाका कहलाता है और परंपरागत तोर पे भी यहां अगर आप देखेंगे तो लिंग अनुपात में भी ट्राइबल एरियाज में महिलाओं का और पुरुशों का लिंग अनुपात की अंतर कम होता है तथा कथित विक्सित शेहरों की तुलना में लेकिन जन प्रतनिधित के छेत में इनको जब मौका नहीं मिल पा रहा था तो राजीव जी के समय जो पंच कर तोर पर मेरे लिए भी और समाने रूप से भी बहुत ही खुशी की बात है चतरपुर में दिल दहला देने वाली अंधी हत्या का पुलिस ने खुलासा कर दिया बताया जा रहा है कि बीते दिनों बिजावर शेत्र के शाहगर में आरोपी बंटी लोधी चोरी करने की इरा कर दिया जिसके कार महिला की मौत हो गई और आरोपी यूबक मौके से फरार हो गया पुलिस ने आरोपी यूबक बंटी लोधी को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने आरोपी के पास से संतामन हजार रुपए नगज एबम चादी के जेवराद जप्त किये हैं अबरान हचुका है आरोपी ने बताया है वो अके लिए चोरी करने के लिया थे जब दे लिया तो मेला ने उसको देख लिया इसे वो घबडा कर अपने रुमाल से मढ़ाई लगा हुआ तो इसके मूह मढ़ा ले इसे मेला बेऊश होगा और उसके चोरी को इन्जाम दिया उसका जाते वग इस डर्सी की कही मेला जो है किसी को बता ना थे लेट से रिज़र उसका जर्दन रेख दी है बोपाल इस्तिद फायर स्टेशन पर भोपाल नगर निगम फायर फाइटरों ने यूएसे से आई फायर फायर फाइटरों के साथ आग पर काबू पाने के लिए सईत रूप से अभ्यास किया अगनी सुरक्षा और रोप्ताम पर आयो जिस कारिकरम में नगर निगम गौलिर के साजित खान सेवा सदन के ट्रस्टी लोकुराम जन्यानी सहित कई गन्माने नागरिक एवं बड़ी संख्या में भोपाल फायर करने उपस्चित रहे USX AI फायर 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 टीम ने अगनी सुरक्षा और रोप्ताम पर विचार विमर्ष किया जिसके बाद अगनी सुरक्षा को लेकर डेमो भी दिया गया कारिकरम ने बताया गया कि अगर गैस लीक होती है या कहीं आग लग जाती है तो किस तरह बचाप करना चाहिए कारिकरम को सिवा सदनी नेत्र चिकित साले की साहिता से नगर निगम भोपाल द्वारा सहित रूप से किया गया है कि दोनों मिलके हम लोग यहां पर एक जागरुकता भियान करेंगे और आदान परदान करेंगे कि हमारे मुल्क में बले एकुपमेंट कम है लेकिन जो होसला और पावर है उसका पूरी दुनिया को मुकाबदा नहीं कर सकती आप देखें जलती आग में लोग को निकालना ब कर रहा है और संधिर्धार नागर में सेवा सदन के माद्यां से एक प्रोग्राम आएदेंट किया गया है नगर नीगम और सेवा सदन के दोनों हम लोग मिल जून के यह प्रोग्राम कर दोनों के लिए बसंत 300 आवास रिंड योजना निकाली है जिसके तहत ग्रहक अपना घ प्रिपिया सुल्क नहीं होगी महुरकर ने बताया कि लोन का लाप कोई भी उठा सकता है लोन अधिक्तम 30 वर्ष के लिए रहेगा और 75 वर्ष की आई के लोगों को इस योजना का लाप मिलेगा इसके साथी लोन की नियुनितम EMI 734 रुपर प्रती लाप होगी महुरकर ने ब खरीदना चाहता है इनके लिए Central Bank of India ने 12 फरवरी से यह स्कीम लाउंच किया हुआ है यह स्कीम 31-3-2020 तक रहेगा और इसमें कई ओफर हम लोग दे रहे हैं जैसे कि इसमें कोई प्रोसेसिंग फी नहीं रहेगी प्रोसेसिंग फी नील रहेगी इसमें न्यून नतम ब्याज सेंटल बैंक ओफर कर रही है आठ परसेंट का इसमें और भी कई अच्छी चीजे हैं जो 30 साल तक का अपना रीपेमेंट इसमें दिया जाता है और हम चाहते हैं कि जो लोग अपना घर लेना चाहते हैं वो जरूर सामने आए और इस बसंतों सो आवास रून योजना का साकार के निर्णे और आदेश जारी होने के बाद राज्यकर विभाग ने सभी सिंगल स्क्रीन और मल्टिप्लेक्स को निर्देशित किया है कि फिल्म देखने आने वाले दर्शकों से टिकेट पर SGST ना वसूलें फिल्हास फिल्म की टिकेट पर 18% जीस्ट लगता है इसमे किया गया था पर टिकेट की कीमत में जीस्ट जुड़ा होने के कारण इसका लाब दर्शकों को नहीं मिल पाया था ऐसे में इस बार राज्यकर विभाग को SGST नहीं वसूलने के अलग से निर्देश देना पर देखने संगीत की स्वद लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने ता चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकडंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज्टीती से कूटनीती ता दखन न्यूद, आप क्या हैं? आप देख रहे हैं दखन न्यूद